Hello students, welcome again. आज की अपनी इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे ripple down counter, that is three bit ripple down counter. Counters क्या हैं और उनका इंट्रोडक्शन एज वेल एज उनकी एप्लीकेशंस जो है वो हम बहुत डिटेल में अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं और हमने रिपल अप काउंटर भी डिटेल में डिस्कस कर लिया था। तो आज की वीडियो को देखने से पहले आप प्रीवियस वीडियो को प्लीज़ ज़रूर से देखें ताकि आपको आज का जो वीडियो है वो समझ में आ सके। तो यहाँ पे हमारा जो हल्का सा मॉडिफिकेशन हुआ है अप काउंटर में, जो आपका अप काउंटर था उसमें क्यू आपकी एक Flip Flop की जो प्रेजेंट स्टेट थी वो नेक्स्ट Flip Flop को ट्रिगर कर रही थी। यहाँ पे क्यू की जगह क्यू बार जो है वो नेक्स्ट Flip Flop को क्लॉक का काम कर रही है, उसे ट्रिगर कर रहे हैं। अप काउंटर से ये चेंज होते ही वो Down-Counter में कन्वर्ट हो जाता है। एक Flip Flop को आप मास्टर क्लॉक से ड्राइव कर रहे हैं। सभी Flip Flop के J K inputs plus V C C यानी कि वन यानी कि हाई से कनेक्टेड हैं और इस तरह के कॉम्बिनेशन में JK Flip Flop जब जे और के दोनों हाई होते हैं तो वो हर क्लॉक के साथ टॉगल करता जाता है, अपनी प्रीवियस स्टेट से नेक्स्ट स्टेट जो है वो कॉम्प्लीमेंट हो जाती है। तो सभी Flip Flop को ऐसे रेडी रखा गया है कि वो हर क्लॉक अराइवल पे टॉगल कर जाएंगे और अब जो वो अवेटेड कंडीशन है वो है क्लॉक का अराइवल और यहाँ पे बबल लग रहे हैं सब में, it means ये negative edge triggered flip flops है। ओके, यहाँ ध्यान रखिए कि जिस Flip Flop को मास्टर क्लॉक मिल रही है वो एल एस बी बिट होगी काउंटिंग स्टेट्स की। ओके, इसको मास्टर क्लॉक मिल रही है, ये जो सी है इसका सी हर क्लॉक अराइवल के बाद टॉगल हो जाएगा और जब भी ये आपका क्यू सी बार वन से ज़ीरो होगा, क्योंकि देखिए ये नेगेटिव एज ट्रिगर्ड है, जब भी क्यू सी बार वन से ज़ीरो होगा ये जो आपका क्यू बी है वो टॉगल हो जाएगा। क्यू सी बार वन से ज़ीरो, इसका ये भी मतलब है कि क्यू सी ज़ीरो से वन हो तो इसको क्लॉक मिलेगी, इसको क्लॉक मिलते ही इसकी स्टेट टॉगल हो जाएगी। यहाँ पे बी का क्या मतलब है, B equals to Q B ना, हम यहाँ रिप्रेजेंट क्या कर रहे हैं, A B C, that is Q A Q B और क्यू सी, ये स्टेट्स हैं आपके तीनों Flip Flops की। ओके, तो जब भी आपका इस Flip Flop का स्टेट चेंज होगा ये इसके लिए क्लॉक की तरह ट्रिगर करेगा और ये आपका टॉगल कर जाएगा।
और इस तरह से इनकी स्टेट्स वेरी करती रहेगी। मानिए इनिशियल स्टेट में तीनों Flip Flops जो थे वो वन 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 पे सेट है। ये जो काउंटर है ये वन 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 से काउंटिंग शुरू करके इनिशियली वन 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 पे सेट है, फिर जैसे ही क्लॉक आती है one one one, one one zero, one zero one, तो सेवन सिक्स फाइव करते करते जीरो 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 तक काउंटिंग करता है और नेक्स्ट क्लॉक आते ही वापस वन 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 पे मूव कर जाता है। क्योंकि ये सेवन से ज़ीरो तक काउंट कर रहा है इसलिए इसे हम डाउन काउंटर बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए हर क्लॉक के बाद सी का अपने आप को टॉगल करना है, तो सी आपका वन से ज़ीरो हो जाएगा और जब भी सी ज़ीरो से वन होगा तब आपका सी बार वन से ज़ीरो होगा, तब बी को क्लॉक मिलेगी। ठीक इसी तरीके से जब भी आपका बी जो है वो ज़ीरो से वन होगा तो बी बार जो है वो वन से ज़ीरो होगा, बी बार जो है वो क्लॉक का काम कर रही है ना, तो ए को क्लॉक मिलेगी। यहाँ पे सी आपका वन से ज़ीरो हुआ, अभी इसे क्लॉक नहीं मिली बी को, तो वो अपनी प्रीवियस स्टेट में मेंटेन रहेंगे। अब सी वन ज़ीरो से वन हुआ क्लॉक आते ही, ये इनकी इनिशियल स्टेट थी ना, और फर्स्ट क्लॉक के बाद ये स्टेट हो जाएगी, सेकंड क्लॉक के बाद ये टॉगल कर जाएगा। जब ये ज़ीरो से वन टॉगल करता है इसको क्लॉक मिलती है, ये टॉगल कर जाता है, लेकिन इसे अभी क्लॉक नहीं मिली क्योंकि इसको भी क्लॉक तब मिलेगी जब बी ज़ीरो से वन हो। ठीक, इसको क्लॉक नहीं मिली तो इनपुट होने के बावजूद भी ये अपनी स्टेट में मेंटेन रहता है। फिर clock I, C irrespective of any condition her clock के साथ अपनी ही स्पीड से टॉगल होता जा रहा है। ये वन से ज़ीरो हो गया, ये जब वन से ज़ीरो हो गया तो आपका आ, जो आ, आ, ए था, हाँ ज़ीरो से वन होने पे इसको कोई क्लॉक नहीं मिली, ये भी मेंटेन रहेगा और ये भी मेंटेन रहेगा। जब नेक्स्ट क्लॉक आई तो सी आपका ज़ीरो से वन हुआ, सी ज़ीरो से वन हुआ तो इसे क्लॉक मिली और ये अपनी प्रीवियस स्टेट से टॉगल होगा, ये टॉगल होके वन हो जाएगा। जब इसको ये ज़ीरो से वन हुआ, जब बी ज़ीरो से वन हुआ तो ए को क्लॉक मिली, ए अपनी प्रीवियस स्टेट से टॉगल हो जाएगा और ज़ीरो पे मेंटेन, ज़ीरो सॉरी टॉगल होके ज़ीरो पे आ जाएगा। फिर क्लॉक आई, ये ज़ीरो पे आ गया, अब इसे कोई क्लॉक नहीं मिल रही है, ये वहीं पे मेंटेन रहेगा, ये वहीं पे मेंटेन रहेगा। जैसे ही क्लॉक आई ये ज़ीरो से वन हुआ, ये ज़ीरो से वन हुआ तो इसे क्लॉक मिली, इसे क्लॉक मिलते ही ये ज़ीरो हो गया, लेकिन ए को अभी भी कोई क्लॉक नहीं मिली तो ए वही मेंटेन रहा। अब जैसे ही क्लॉक आई ये आपका मूव कर जाता है, ये मूव करता है, लेकिन इसे कोई क्लॉक नहीं मिली तो ये यहीं रहेगा और ये भी यहीं रहेगा। नेक्स्ट क्लॉक आते ही ये जो आपका सी था ये वन हो गया। जब ये ज़ीरो से वन हुआ, इसे क्लॉक मिली, इसे क्लॉक मिलते ही ये भी ज़ीरो से वन होगा और ये जब ज़ीरो से वन हो रहा है तो ए को क्लॉक मिली, ए को भी क्लॉक मिलते ही ये भी टॉगल करके वन हो जाएगा। तो seven six five four three two one zero and seven ये डाउन काउंटिंग कर रहा है और ये मोड एट काउंटर है because it has total eight counting states. Okay, I hope कि आपको ये काउंटिंग किस तरह से चेंज हो रही है ये समझ में आ गया होगा, क्योंकि क्यू बार इसके लिए ट्रिगर का काम कर रहा है। तो जब भी क्यू या प्रेजेंट स्टेट आपकी ज़ीरो से वन जाएगी तब ये इसके लिए ट्रिगरिंग का काम करेगा और इस तरह से इसकी काउंटिंग स्टेट्स कंप्लीट हो जाएगी। I hope three bit ripple counter, ripple down counter भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। Keep learning, keep watching. Thank you.